नमस्कार, मैं राहुल कुमार, आप देख रहे हैं live Bihar news network. अभी हम जमुई जिले के सोनो प्रखंड के लखनक्यारी पंचायत में हैं और हमारे साथ है यहाँ के वर्तमान मुखिया दिगंबर पांडे जी, जो कि हमारे साथ हैं। क्या कुछ बीते 15 से 16 महीनों में विकास का काम इनके पंचायत में हुआ है। सबसे पहले दिगंबर जी, आपको live Bihar news network में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, आप मीडिया कर्मी को भी बहुत बहुत धन्यवाद। आप काफ़ी दूर से आए हुए हैं यहाँ के समस्याओं से अवगत होने के लिए।
सबसे पहले हम बात करेंगे पंचायत का विकास, जो कि एक अहम मुद्दा होता है सरकार का। क्या लग रहा है जब आप चुनाव जीते थे तो सबसे पहला काम अपने पंचायत में जीतने के बाद क्या शुरुआत किए थे?
सबसे पहले जीर्ण शीर्ण अवस्था में जो गली था, प्राथमिकता के आधार पर हम सबसे पहले गली और नली दोनों बनाने का कार्य किया है। अपने पंचायत में प्राथमिकता के आधार पर तीन वार्डों में गली और नली का निर्माण हुआ है, कुछ मरम्मती का कार्य हुआ है।
सात निश्चय योजना एक अहम योजना है, क्या लग रहा है यह धरातल पर है पूरे पंचायत में?
सात निश्चय योजना पहले था, धरातल पर था और काम हुआ भी है, लेकिन इधर जब से इस बार हम लोग प्रतिनिधि चुनाव जीत के आए हैं तो अभी तक सात निश्चय बिहार में प्रारंभ हुआ ही नहीं है। सात निश्चय फेज टू में स्वच्छता से संबंधित हर पंचायत में काम हो रहा है, जिसमें लखनक्यारी पंचायत।
एक विकास पानी की हम बात कर रहे हैं, जो कि हर हर लोगों का एक महत्वपूर्ण मतलब ये है, तो आप हर घर में नल जल किस तरह से भी पहुंच पा रहा है और ऐसे घर जहां पे नल जल की समस्याएं आ रही है वैसे जगहों के लिए आप किस तरह से रणनीति बना करके काम कर रहे हैं?
नल जल लगभग सभी वार्डों में चल रहा है सुचारू ढंग से। जहां कुछ समस्या था, जहां से समस्याएं आ रही है, उसको हम सुलझाने का कार्य कर रहे हैं। कुछ विभाग से भी मदद मिल रहा है।
पीएचडी भी है क्या आपके यहाँ?
जी, पीएचडी है, पीएचडी से बनाया गया।
पीएचडी का क्या वर्तमान स्थिति है?
पीएचडी का वर्तमान स्थिति है कि आ, समस्या आ, से हम लोग अवगत कराते हैं तो आ, आ, कुछ लोगों को हाँ पीएचडी विभाग के अधिकारी कम सुनते हैं, बहुत कठिन से
अधिकारी सुनते हैं पीएचडी विभाग के? आपके तरफ से बोला जाता है लेकिन बातों को अनदेखा कर दिया जा रहा है।
जी अनदेखा किया जाता है।
जनता तो आपको चुन करके लाई है कि विकास करेंगे, लेकिन इस तरह से समस्याएं आ रही है तो किस तरह से जनता आप पे भरोसा करेगी?
जनता को भरोसा दिलाने के लिए हम पदाधिकारी से कई बार फ़ोन करके आग्रह करके काफ़ी मशक्क़त के बाद वो आते हैं और समस्या का समाधान हम
मतलब आपके तरफ से कोशिश पर्याप्त मात्रा में किया जाता है, उसके बाद यहाँ आते हैं, उसके बाद उस पर जो जो भी दिखा जाता है उसको सही किया जाता है, मरम्मत।
जी जी हाँ, उचित सहयोग नहीं मिल रहा है जितना सहयोग मिलना चाहिए।
प्रधानमंत्री आवास योजना महत्वपूर्ण योजना है, आपके यहाँ कुल कितने टारगेट थे पंचायत का?
अभी तो टारगेट आया नहीं है। पिछले बार जो आया था बहुत कम ही टारगेट था पंचायत का, तो वह बन चुका है। अब अभी टारगेट मरम्मती का और प्रधानमंत्री प्लस आवास का जो लाभ मिलना चाहिए उसका अभी टारगेट नहीं आया है। पर
इसमें दलाल प्रवृत्ति के लोग भी आते हैं क्या आपके पंचायत में, वैसे जिनसे लाभुकों से पैसे की मांग करते हैं किसी काम को लेकर के?
इस प्रकार की समस्या तो लगभग सभी पंचायतों में कुछ न कुछ होती ही है।
नहीं, हम अगर आपकी पंचायत की बात करें तो
नहीं है, इस प्रकार की कोई समस्या नहीं है।
मतलब साफ सुथरा पंचायत है, मनरेगा से काम हुआ है आपके यहाँ?
साफ साफ सुथरा पंचायत है। जी, मनरेगा से काम हुआ है और अभी चल भी रहा है।
राशन कार्ड कितना बना है कुल टोटल आपके यहाँ?
राशन कार्ड बहुत लोग अभी अप्लाई किए हैं, ऐसे लगभग सिक्सटी प्लस के लगभग में जो है मिल रहा है राशन। राशन में कोई दिक्कत नहीं है। हमारे गांव में डीलर लोग हैं और राशन समय से उचित मूल्य पर मिल जाता है।
क्षेत्र में जब आप जाते हैं, जनता से मिलते हैं, तो जनता की एक मांग रहती है, सबसे ज़्यादा मांग जनता की क्या होती है?
सबसे जनता की सबसे मुख्य मांग है मेरे पंचायत में सिंचाई, और सिंचाई के लिए यहाँ कोई विशेष सुविधा है नहीं। भगवान के भरोसे ही यहाँ लोग खेती करते हैं। सिंचाई उपलब्ध नहीं होने के चलते यहाँ के लोग जो किसान लोग माने पलायन के लिए मजबूर हैं।
तो आप सरकार से इस बारे में क्या, किसानों के लिए क्या मांग करना चाहते हैं हमारे चैनल के माध्यम से सरकार से?
सरकार से हम मांग करना चाहते हैं कि पंचायत में लगभग कई गांवों में सिंचाई की सुविधा जो है एकदम सुविधाहीन है। सिंचाई के लिए नलकूप दिया जाए और जहां नलकूप की व्यवस्था नहीं हो पाती है वहां नया कुआं का निर्माण के लिए सरकार जो है मतलब एक विशेष योजना चलावे। खासकर यहाँ इस क्षेत्र में जो है पथरीली एरिया है, पहाड़ी एरिया है, तो यहाँ कुआं में पानी आसानी से निकलता है, बोरिंग से कम लाभ लोग ले पाता है और कम खर्च पर सरकार यदि कुआं उपलब्ध करा देती है तो यहाँ के किसानों को उचित लाभ मिलेगा।
आपका आपका कहने का मतलब है जो बोरिंग में सरकार खर्च कर रही है वो कुआं में खर्च करे ताकि वो किसान भी यूज करे और जनता भी उसको भरपूर मात्रा में यूज करे, जनता की समस्या ना रहे।
जी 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 बिल्कुल। जी जी हाँ, सिंचाई मुख्य रूप से अभी हम कई गो कुओं का मरम्मती करवाए, कुआं का साफ सफाई करवाए, जिससे किसानों को यहाँ बहुत लाभ मिला है। और फिर हम तेईस चौबीस में भी सिंचाई के लिए हम कूप मरम्मती और कुछ मनरेगा से कूप निर्माण का भी योजना बना के रखे हैं और संभावना है कि इस दिशा में मेरा जो है प्रयास जारी रहेगा।
मतलब कि आप लगातार प्रयास कर रहे हैं कि हमारा पंचायत एक विकसित पंचायत बने।
जी जी बिल्कुल।
चलिए, ये थे दिगंबर पांडे जी जो कि यहाँ के मुखिया हैं, लखनक्यारी पंचायत के मुखिया हैं, जिन्होंने अपने पंचायत के विकास को लेकर के कई सारी योजनाओं पे काम किया है। और इन्होंने सम, पानी की समस्या यहाँ किसानों की जो कि बहुत बड़ी समस्या है, उसके लिए इन्होंने कहा है कि जो बोरिंग में सरकार यहाँ खर्च करती है, हमारे यहाँ बोरिंग में ना खर्च करके यहाँ सोख्ता और कुएँ की निर्माण करे, जिससे कि इससे कृषि भी, कृषि के क्षेत्र में भी उत्थान हो और हमारे जनता भी इसका भरपूर मात्रा में लाभ उठाए। सहयोगी नीरज के साथ मैं राहुल कुमार, live bihar news.